हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Cooking Journey में। ये मीठे मीठे से टेस्टी besan ke laddu देखकर आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। और आप जानते हैं ये हमने बनाए हैं एकदम halwai style में, और इनका टेस्ट तो हलवाई वाले लड्डुओं से भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप अगर इसे एक बार बनाएंगे और अपने फैमिली को खिलाएंगे ना, तो सच में वो तो आपके दीवाने ही हो जाएंगे। और ये लड्डू बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन मैंने इसे किसी इंस्टेंट वे में नहीं बनाया, आपको पहले ही बता रही हूँ, क्योंकि इंस्टेंटली हम जो भी चीज़ें बनाते हैं उसमें मुझे नहीं लगता कि हम वैसा टेस्ट ला पाते हैं जो ट्रेडिशनल चीज़ों में होता है। तो मैंने इन लड्डुओं को बनाने के लिए एकदम ट्रेडिशनल वे ही यूज़ किया है, जैसे हलवाई यूज़ करते हैं, और तभी तो आ पाया इनमें इतना टेस्ट। अब ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं हमारी recipe. halwai style लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें बनानी है तगार। तगार बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी चीनी। आप किसी भी कटोरी से नाप कर ये चीनी ले सकते हैं, और जितनी चीनी ली है ना हमने, उसका आधा लिया है पानी। अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम कर देना है तेज़, लेकिन नहीं नहीं नहीं, गैस को छोड़ करके बिल्कुल भी मत जाना। लगातार चाशनी को चलाते हुए हमें इसे पकाना है, क्योंकि अगर आपने इसे छोड़ दिया ना तो समझ लीजिए फिर तो आपकी गैस हो जाएगी गंदी। इसलिए ज़्यादा वक्त नहीं लगने वाला, ज़्यादा से ज़्यादा टेन मिनट्स लगेंगे। और देखिए लगातार चलाते हुए हमारी चीनी जो है वो पूरी तरह से घुल चुकी है और इसका कलर तो बिल्कुल वाइट है। देखिए मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ, अभी ये बिल्कुल पतली है। हमारी चीनी बिल्कुल साफ़ थी, इसलिए हमारी जो चाशनी है वो भी अभी बिल्कुल साफ़ है। हमें इसे कोई और मेथड यूज़ करके साफ़ करने की ज़रूरत भी नहीं है। और जैसे जैसे हमारी चाशनी गाढ़ी होती जा रही है तो हम जब उसको करछी से गिरा रहे हैं ना, तो देखिए वो धार भी गाढ़ी आपको नज़र आएगी। आपको बस चेक करने का यही तरीका आजमाना है, लगातार इसे करछी से गिराते हुए देखना है। और देखिए अब जो हमारी चाशनी है काफ़ी गाढ़ी होकर गिर रही है। अब यही स्टेज है, हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच देसी घी। देसी घी क्या हेल्प करेगा, आपकी चाशनी जो आप जब इसे ठंडा करके तगार बनाएंगे ना, उसमें ये गुठले नहीं बनने देगा। बस इसे लगातार चलाएंगे आधा मिनट तक गैस पर रखकर, और उसके बाद हमें कर देना है गैस का फ्लेम ऑफ। और उससे पहले मैं आपको फिर से दिखा दूं कितनी गाढ़ी हो चुकी है हमारी चाशनी। इस स्टेज पर हमें गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे उतार करके गैस पर से रख लेना है और चलाना इसे बिल्कुल भी बंद नहीं करना, लगातार हमें इसको चलाते ही रहना है। तो देखिए चाशनी के बर्तन को कर लिया मैंने एक साइड और इसे लगातार चलाते जा रही हूँ। दोस्तों यहाँ आप ये मत सोचिएगा कि आप इसे छोड़कर ठंडा होने दें, वरना तो ये तगार बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। आपको लगातार चलाना है और मुश्किल से दो मिनट का वक्त लगेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पर वीडियो को बिल्कुल भी एडिट नहीं किया और लगातार चलाते चलाते हमारी जो चाशनी है वो एकदम हार्ड फॉर्म में आ रही है और धीरे धीरे करके ये एकदम बूरे की तरह हो जाएगी। देखिए, आपने एक चीज़ और नोटिस की होगी, तगार बनाने के लिए मैंने किसी भी नॉन स्टिक पैन का यूज़ नहीं किया, तो आप इसे नॉर्मल पैन में भी बना सकते हैं और चिंता मत कीजिएगा, वो बिल्कुल गंदा नहीं होगा। इसमें से तगार जब आप निकाल लेंगे ना तो उसके बाद में उसमें पानी भर के रख दीजिएगा और बर्तन पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा। और इसमें जो थोड़े बहुत डेले पड़े हैं ना, उनको हम लगातार करछी से ऐसे दबाते हुए तोड़ते जाएंगे। अगर फिर भी आपके तगार में थोड़े बहुत ज़्यादा डेले लगते हैं आपको, तो आप उसे एक मोटी छलनी से छान सकते हैं। तो देखिए, लगातार मैंने इसमें चलाते हुए इसे चीनी की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया है, बिल्कुल बुरे की तरह हो गई है और ये बहुत ही क्रंची सी होती है और इतने सॉफ्ट डेले होते हैं कि आपकी करछी से ही ये टूट जाएंगे। लेकिन फिर भी कोई इसमें डेला बाकी ना रह जाए जो हमारे लड्डुओं का टेस्ट ख़राब करे, उसके लिए मैंने इसे एक मोटी छलनी से छान भी लिया है। और ये जो बाकी के क्रिस्टल्स जैसे ये थोड़े मोटे डेले बचे हैं ना, इनका इस्तेमाल हम चाय बनाने में भी कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी में थोड़ा सा ग्राइंड करके, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ग्राइंड करके आप इसे बाकी की तगार में ऐड भी कर सकते हैं। और देखिए, बर्तन भी हमारा पूरी तरह साफ़ है, बस इसमें पानी भर के रख दीजिए, ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। besan ke laddu बनाने के लिए बारी आती है बेसन की। बेसन लिया है मैंने एक कटोरी और मोटा वाला बेसन लिया है, और जितना मैंने बेसन लिया है ना उसका आधा लिया है मैंने देसी घी। तो बेसन मैं आपको दिखा देती हूँ, मार्केट में दो तरह के बेसन अवेलेबल है, पतला और मोटा। तो मैं मोटे वाले बेसन से बना रही हूँ। और आधी कटोरी घी में से हमने थोड़ा सा घी अभी बचा लिया है। और जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा, हमें उसमें ऐड कर देना है बेसन और इसे लगातार चलाते हुए हमें भूनना है। लेकिन यहाँ आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जब आप बेसन को भून रहे हो ना, तो आपको एक बार भी गैस का फ्लेम हाई नहीं करना, एकदम लो पर रखना है गैस का फ्लेम। अभी आपको लग रहा होगा कि बेसन में घी कम है, लेकिन आप आगे का जादू देखिएगा। लगातार हमें इसे चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। और फ्लेम भी मैं अभी आपको दिखा देती हूँ कि मैंने कितना कर रखा है। ये देखिए, बिल्कुल लो, इससे हमें आगे बढ़ाना ही नहीं है और इसमें भी बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। बस आप ध्यान रखिएगा कि जो भी बर्तन ले रहे हैं वो थोड़े से हैवी तले का होना चाहिए। और अब देखिए, जैसे जैसे हमारा बेसन भुनता जा रहा है ना, उसमें से घी जो है वो रिलीज़ होता जा रहा है और वो एक हलवे वाली फॉर्म में आ रहा है। मैंने आपको इसे पास करके भी दिखाया है। तो देखिए, हमें इसे चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, क्योंकि अगर आप इसे चलाना बंद कर देंगे तो कहीं से बेसन ज़्यादा सिक जाएगा और कहीं से कम रहेगा। और अच्छी तरह से भुना हुआ अगर बेसन नहीं होगा ना, तो आपके जो लड्डू हैं वो मुंह में आकर के चिपकेंगे और उनका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। तो ज़्यादा देर नहीं चलाना पड़ेगा हमें, पूरा टाइम मैंने जब नोट किया ना, इतने बेसन को भूनने में मुझे बारह मिनट लगे हैं लगातार चलाते हुए, और ये धीरे धीरे करके घी रिलीज़ करता जाएगा और इसमें से एक बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि आपका जो बेसन है वो भून चुका है। इसका कलर भी देखिए पहले से कितना लाइट हो गया है। और इसी तरह से हमें लगातार चलाते हुए इसको भूनना है, क्योंकि कलर तो बेसन का लाइट हो गया तो हमारे लड्डू तो बहुत अच्छे से रंग के नहीं बनेंगे। तो मैंने ऐड किया है यहाँ पर कलर। अगर आप कलर का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इसमें हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी अच्छा रंग देगी। और अपने लड्डू को दानेदार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर अपने हाथ में थोड़ा पानी भर के उसकी छींटे लगा दी हैं इस बेसन में, जिससे कि इसमें दाने बन जाएंगे अच्छे से। और बस गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल हाई नहीं करना, आप इतना ध्यान रखिएगा। और लगातार चलाते हुए हमने जो इसमें पानी के छींटे लगाए थे ना, हमें उसे बस पका लेना है जब तक वो पानी सूख ना जाए। ऐसा करने से क्या होता है, हमारा जो बेसन है वो थोड़ा सा दरदरा हो जाता है। तो देखिए लगातार चला लिया है मैंने इसे, और पानी की छींटे लगाने के बाद में हमें मुश्किल से एक मिनट और पकाना है। पानी की छींटे हमें तभी लगानी है जब हमें बेसन अच्छी तरह से भुना हुआ फील होने लगे। तो अब देखिए मैंने इसे एक मिनट चला लिया गैस पर रख के। उसके बाद हम कर देंगे गैस का फ्लेम ऑफ, क्योंकि हमारा बेसन अच्छी तरह से भून चुका है और पानी भी अब्जॉर्ब हो गया। और हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे किसी दूसरे बर्तन में। अगर आप कढ़ाई में इसे छोड़ देंगे तो आपका बेसन जल जाएगा, क्योंकि कढ़ाई जो है वो हैवी तले की है और उसका कुकिंग प्रोसेस जो है उसमें होता ही रहेगा। इसलिए हमने इसे एक बड़ी परात में निकाल लिया है, क्योंकि अब हमें करना है बेसन को ठंडा। और इसे मैं यहाँ पर फैला कर रख दूँगी। ठंडा होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और हमें बिल्कुल भी ठंडा नहीं कर लेना है। हमें जस्ट उतना ठंडा करना है जितने में हम इस बेसन को आसानी से छू सकें, क्योंकि गरम-गरम बेसन में अगर आप तगार मिला देंगे ना तो आप लड्डू नहीं बना पाएंगे, वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाएगा। अब हमारा बेसन ठंडा हो चुका है तो मैंने इसमें एक कटोरी भर के तगार मिला दिया है। कटोरी मैंने वही इस्तेमाल किया है जिससे मैंने बेसन को नापा था। आप चाहे तो मीठा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो एक कटोरी बेसन में एक कटोरी तगार जो है वो सफिशिएंट रही है। अब जो हमारा बाकी का घी था ना, हमने वो भी इसमें ऐड कर लिया है जो हमने बचा के रखा था। और उसे मैंने मेल्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि हमारा बेसन ऑलरेडी गर्म है और वो घी जो है गर्म बेसन में जाते ही खुद ब खुद मेल्ट हो जाएगा। तो अब बारी आती है लड्डुओं को बांधने की। छोटे या बड़े आप किसी भी साइज़ में बना लो, ये आप पे डिपेंड करता है, लेकिन यकीन मानो आप जिस भी साइज़ में बनाओगे ना, ये सारे के सारे ख़त्म हो जाने वाले हैं।
और ये देखिए मेरा पहला लड्डू बनकर हो गया है बिल्कुल तैयार। इसे मैं एक साइड में प्लेट पर रख लूँगी और इसी तरह से एक एक करके मैं सारे लड्डू बना लूँगी। और इतना मज़ा आता है इन लड्डुओं को बनाने में ना, बहुत ही अच्छा आता है। जब आप बनाएंगे तो अपने एक्सपीरियंसेस प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और आपके हाथ के बने हुए लड्डू खाकर आपके फैमिली का क्या रिएक्शन था वो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आपके मैसेजेस और कमेंट्स आते हैं मेरे पास और आपके हर एक कमेंट का मैं रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। तो मुझे तो लग रहा है अब तक आपने मेरी वीडियो को यहाँ तक देखा है ना, तो आपको भी इंटरेस्टिंग ज़रूर लगी है और आपको ये लड्डू भी बहुत ही अच्छे लगने वाले हैं। तो बस जल्दी से तैयारी कीजिए आप भी अपने घर में besan ke laddu बनाने की, क्योंकि ये एक ऐसा मीठा है जिसे बनाने कर आप आराम से रख सकते हो। आपको जब मीठा खाने का मन हो तभी खा लो, आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है कि मीठा खाने का मन है और जाइए किचन में जाके कुछ बनाइए। तो ज़रूर बना कर रखिए अपने घर में ये टेस्टी से मीठे मीठे लड्डू, एकदम सॉफ्ट। देखिए मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट और इतने क्रंची टेस्ट के हैं ये लड्डू कि आपको और आपके परिवार हर किसी को पसंद आने वाले हैं। और एक बार जब आप इसे बनाना सीख जाएंगे ना, तो डेफिनेटली आप बाहर हलवाई से तो लाने वाले नहीं हैं, फिर आप किसी भी त्यौहार पर अपने हाथों से इन लड्डुओं को बनाएंगे। आपने मेरा ये वीडियो देखा, अपना कीमती वक्त दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं ना, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें।
मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।